साथियों, आप कोई ज़मीन खरीदने जा रहे हो तो कैसे पता करें कि ये ज़मीन सरकारी तो नहीं, कोई आरक्षित ज़मीन तो नहीं है या कभी रही तो नहीं है, ठीक है, आरक्षित या सरकारी ज़मीन, ठीक है, या आप ज़मीन खरीद चुके हैं तो कैसे पता करें कहीं ये ज़मीन सरकारी आरक्षित तो नहीं है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि लखनऊ में आपने देखा होगा कि लगभग तीन से चार हज़ार घरों पर बुलडोजर चला, ठीक है, क्यों? क्योंकि वो ज़मीन सरकारी थी, ठीक है। अब सब लोगों ने देखा होगा डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, लेकिन फिर भी उन्होंने लापरवाही से खरीद लिया। तो मैं आपको बता रहा हूं 100% क्लियर पता चल जाएगा ये ज़मीन सरकारी है कि नहीं है, ठीक है। इस टॉपिक में हम तीन पॉइंटों को क्लियर करेंगे। अगर आप ज़मीन खरीदने जा रहे हैं तो इससे बेहतर वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाला है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट कि प्लॉट जमीन खरीदते समय आप संपूर्ण जानकारी कैसे चेक करें कि ये जमीन सरकारी तो नहीं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स मैं आपको रिकमेंड करूंगा, क्या-क्या चेक करें, पूरा प्रोसेस। सेकंड कि जमीन खरीदने पर क्या-क्या वेरिफिकेशन करें, कौन-कौन सी धोखाधड़ी से बचें, उनके बारे में चौदह पॉइंट्स और अर्बन प्लानिंग डेवलपमेंट्स के नियमों के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। साथियों साथियों सबसे पहले आपको बताऊंगा कि जमीन सरकारी तो नहीं कैसे चेक करें। अब देखिए साथियों, कई बार क्या होता है, आपने सारे डॉक्यूमेंट्स चेक किए, आपके एडवोकेट ने भी सारे डॉक्यूमेंट्स चेक किए, जमीन बिल्कुल सही है, एक्यूरेट, लेकिन पाँच साल बाद पता चलता है एक टीम आती है पूरी और वो सर्वे करती है, आपका मकान भी नाप देती है कि ये जमीन सरकारी है, इस पे बुलडोजर चलेगा, नोटिस दे के बुलडोजर चल जाता है। ये केवल अकबरपुर में नहीं हुआ, ये प्रत्येक तहसील में, प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है, ठीक है, लेकिन लखनऊ में बड़े पैमाने पर हुआ है। अब आप कैसे सचेत रहे? देखिए साथियों, होता क्या है एक्चुअली कि जैसे मान लीजिए मैं आपको ज़मीन बेच रहा हूं, खतौनी में हमारा नाम है, मैं ट्रांसफरेबल राइट वाला भूमिधर हूं। अब मैंने आपको ज़मीन बेची, आपने एडवोकेट से चेक करवाया, विद्वानों से चेक करवाया, उन्होंने कहा बिल्कुल सही है ज़मीन, ठीक है, आपने कहा बिल्कुल सही है, ये ज़मीन पंद्रह सालों से मेरे पास है, ट्रांसफरेबल राइट्स वाला भूमिधर हूँ, खरीद ली। पाँच साल बाद पता चलता है एक आदेश हुआ कि उक्त ज़मीन जो है, उक्त ज़मीन का सत्तावन खा नहीं है और उक्त ज़मीन जो है वो आकार पत्र इकतालीस पे, इकतालीस पे जलमग्न ज़मीन है, इसलिए ये ज़मीन जो है वो निरस्त करके ग्राम सभा में दर्ज की जाती है। मान लीजिए पहले तालाब की ज़मीन थी तो ये, ये, ये ज़मीन फलाने व्यक्ति के नाम निरस्त होकर ये तालाब में निरस्त, तालाब में जो है वो घोषित की जाती है और दस दिन बाद आ जाएगी टीम, नोटिस देगी, बुलडोजर चला देगी, आपका मकान ढा देगी। अब हुआ क्या, सभी डॉक्यूमेंट सही थे, लेकिन अचानक ये कहाँ से आ गया, अचानक सरकारी, सरकार के कर्मचारी कहाँ से डॉक्यूमेंट लेके आ गए जिस पे ज़मीन सरकारी थी। अब आप जानिए साथियों होता क्या है। देखिए, कोई भी ज़मीन खरीदने से पहले शुरुआत से चेक करिएगा। मैं एक आपको चीज़ बता दूं, यदि आप कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं साथियों, या आप कहीं ज़मीन खरीद रहे हैं और आपका डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाह रहे हैं, ज़मीन सरकारी तो नहीं, ज़मीन विवादित तो नहीं, ज़मीन मान लीजिए प्रॉपर्टी ट्रांसफर एक्ट, यूपीआरसी इन नियमों का पालन कर रही है कि नहीं, ये सारी चीज़ें आप चेक करवा सकते हैं मेरे द्वारा। कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, कॉल बुक करा के सुविधा ले सकते हैं। तो मैंने क्या कहा, सबसे पहले शुरुआत करें साथी खतौनी से, ठीक है। खतौनी में आप क्या क्या देखें वो जान लीजिए। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, थोड़ा दिमाग लगा के समझने की कोशिश करें।
देखिए साथियों, खतौनी में सबसे पहले आप चेक करिए श्रेणी नंबर क्या है। देखिए, कई श्रेणियों की ज़मीन होती है, सरकार ने कई श्रेणियों की ज़मीन रखी गई है। वास्तव में हो भी क्यों ना, कोई ज़मीन जलमग्न होती है, कोई ज़मीन ऊसर होती है, कोई ज़मीन बंजर होती है, कोई ज़मीन तालाब, कोई ज़मीन चरागाह, कोई ज़मीन शमशान घाट, ठीक है। तो प्रत्येक श्रेणियों में डिवाइड किया गया है। तो पहले तो आप ये चेक करिए कि ये किस श्रेणी की आप ज़मीन खरीद रहे हो, क्या वो श्रेणी खरीदने लायक है, क्या उस श्रेणी में ट्रांसफरेबल राइट्स होते हैं कि नहीं। ये प्रत्येक एडवोकेट नहीं बताते, जो विद्वान वकील वास्तव में वरिष्ठ होते हैं वही बता पाते हैं ये, ठीक है। इसीलिए आजकल धोखाधड़ी हो रही है। पहली चीज, श्रेणी नंबर देख ली, जमीन सही है, आगे बढ़िए। फिर आपको देखना है कि ये जो खातेदार है ये किस वर्ग का है, इसे क्या-क्या राइट्स हैं। देखिए, खातेदार कई वर्ग के होते हैं। यूपीआरसी सेक्शन 74 में दिए गए खातेदार का वर्ग संक्रमणी, असंक्रमणी, आसामी, पट्टेदार, ठीक है। तो अगर पट्टेदार से आपने जमीन खरीद ली, जमीन चली जाएगी, आसामी से खरीद ली, जमीन चली जाएगी। केवल एक ही वर्ग के व्यक्ति की आप जमीन खरीद सकते हैं, संक्रमणी यानी कि ट्रांसफरेबल राइट्स वाला जो भूमिधर है उसी की जमीन खरीद सकते हैं। तो ये चेक करिए कि इसमें जो काश्तकार भूमिधर है वो ट्रांसफरेबल राइट्स वाला है कि नहीं है, ये चेक करिए, ठीक है। ओनली सरकारी जमीन का बता रहा हूं यहाँ पे, डबल रजिस्ट्री वगैरह का नहीं बता रहा हूं मैं, ठीक है। अब दो चीजें आपने चेक कर ली, आपने देखा जमीन बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन साथियों जरूरी नहीं है कि जमीन सही। अब आप कहेंगे सर ऐसा कैसे हो सकता है, अभी तो आप कह रहे हैं सही है। देखिए, इसलिए अब यहाँ पे क्या-क्या अपवाद है वो जान लीजिए आप। अपवाद नंबर एक है साथियों, कई बार क्या होता है कि लेखपाल की गलती से आपकी जमीन दूसरे के नाम चली जाती है और संशोधन बत्तीस बटा अड़तीस में किया जाता है। एक धारा बनाई गई है बत्तीस बटा अड़तीस, जिसमें संशोधन की प्रक्रिया, संशोधन के लिए प्रावधान किया गया है कि अगर हमारी जमीन भूल से आपके नाम चली जाती है खतौनी में तो हम संशोधन करा सकते हैं और अपना नाम फिर वापस से ला सकते हैं। जब हमारी जमीन आपके नाम जा सकती है तो तालाब की जमीन किसी अन्य व्यक्ति के नाम नहीं जा सकती है क्या? चरागाह की, आरक्षित जमीन, सरकारी जमीन, रेलवे की जमीन, जंगल विभाग की जमीन, जो भी है वन विभाग की जमीन, वो भी तो किसी दूसरे के नाम पे जा सकती है गलती से। मान लीजिए तालाब की जमीन मेरे नाम गलती से आ गई पंद्रह साल पहले, मैं अभी भी काबिज हूँ, अब वो जमीन मैं बेच रहा हूँ, खतौनी डॉक्यूमेंट सारे सही हैं, तो आप पता नहीं कर पाओगे। पहली चीज ये गलती हो सकती है। दूसरी साथियों गलती ये भी होती है, मान लीजिए हमारे चाचा ताऊ प्रधान रहे, उन्होंने चुपके से क्या किया, अधिकारियों से पैसा देकर, प्रधान भी है वो, उन्होंने मीटिंग बिठाई और तालाब की जमीन मुझे पट्टे पर दे दी। लेकिन कानून ये है कि तालाब या आरक्षित या सरकारी जमीन पट्टे पर नहीं दी जा सकती। मैंने पट्टे पे नाम करा ली, पंद्रह बीस साल हो गए नाम करा लिया, मैं जोतता वो आ रहा हूँ, हो सकता है मैं उसे बेच दूँ, ठीक है। लेकिन अब होता क्या है, किसी दिन मान लीजिए सरकार की नज़र में वो ज़मीन आ गई, लेखपाल की नज़र में आ गई या किसी ने शिकायत कर दी कि ये ज़मीन तो सन बासठ में तालाब की हुआ करती थी, ठीक है, तो उसका सत्तावन खा चेक होगा, अधिकारी सत्तावन खा चेक करेंगे, सत्तावन खा मीटिंग में है ही नहीं ये, यानी कि ये ज़मीन इलीगल है। फिर इसका आकार पत्र इकतालीस पैंतालीस चेक करेंगे कि ये ज़मीन किसकी है। तो मेरे कहने का मतलब है कि खतौनी में आप देख रहे हो ज़मीन सही है तो ज़रूरी नहीं है आपकी ज़मीन सही हो, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या चेक करें, इसके लिए आप पत्र जो है 41 डॉक्यूमेंट्स 41 आप निकलवाएं साथियों, ठीक है। अब 41 में आप क्या देखेंगे, यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से प्रारूप होता है। नई जगह जब चकबंदी बनती है, यानी कि जब गाटे का, नए गाटे का जन्म होता है, समझ रहे हो आप, ये बहुत पुराना डॉक्यूमेंट्स होता है आकार पत्र इकतालीस पैंतालीस, चकबंदी आकार पत्र इकतालीस, काफ़ी पुराना डॉक्यूमेंट्स, और जो आकार पत्र इकतालीस बोलेगा वही सही माना जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें कई चीज़ें दी जाती हैं, नए पहले नई जो है संख्या क्या है, पहले पुरानी संख्या क्या थी, क्योंकि जब भी चकबंदी आती है नए गाटे जब भी बन, बनते हैं, सीधी सी बात जब भी इनका जन्म होता है तो आकार पत्र इकतालीस पैंतालीस बनता है, इकतालीस, तो क्यों ना हम वो ही निकलवा लें आकार पत्र इकतालीस, तो सब कुछ पता चल जाएगा। पता कैसे चलेगा वो आप देखिए, यहाँ पे लिखा है साथियों पिछले बंदोबस्त की भूमि श्रेणी, ठीक है। अगर पिछले बंदोबस्त की भूमि श्रेणी मान लीजिए तालाब हुई तो जमीन कभी मत खरीदिए। क्यों? क्योंकि सरकार की किसी भी जमीन का पट्टा या किसी भी व्यक्ति को नहीं दी जा सकती है हमेशा के लिए, ठीक है। अब आपने ये निकलवाया, मान लीजिए किसी की जमीन जो है यहाँ पे शोर की जमीन निकली, वो भी नहीं खरीद सकते। तालाब की हुई, श्रेणी नंबर तालाब का है, फिर भी नहीं खरीद सकते। जलमग्न जमीन नहीं खरीद सकते, ठीक है। अगर ये जमीन ग्राम सभा की है फिर भी नहीं खरीद सकते, ठीक है। तो भाई जो भी आकार पत्र इकतालीस मिलेगा वो ही माना जाएगा, चाहे खतौनी पे कुछ भी हो। तो मेरे कहने का मतलब ये है, पहले खतौनी चेक करें, विशेषज्ञ से करवाएं, आकार पत्र इकतालीस चेक करवाएं, और अगर आप कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं, जमीन के डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं, तो मैं भी आपके डॉक्यूमेंट्स चेक करवा सक, चेक कर सकता हूँ। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब आते हैं हम आगे टॉपिक पर कि भाई आप प्लॉट खरीद रहे हो तो वहाँ पे क्या-क्या चेक करें। साथियों सबसे पहले तो यही नियम है कि अर्बन प्लानिंग डेवलपमेंट्स के अनुसार जो भी आप प्लॉट कॉलोनाइजर से खरीदे उसका लेआउट जारी हो, लेआउट रजिस्टर्ड हो, ठीक है, नक्शा पास होना चाहिए बाकायदा। लेकिन 99% जो प्रॉपर्टी डीलर है साथियों वो क्या कर रहे हैं, वो इंजीनियर से पाँच चार पाँच हज़ार रुपए देकर वो नक्शा बनवा लेते, बिल्कुल इलीगल नक्शा है, वो देखोगे तो निश्चित ही बुलडोजर कभी ना कभी चलेगा, ठीक है। तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। पहली जमीन सरकारी तो नहीं, खतौनी चेक करिए, खतौनी में श्रेणी नंबर चेक करिए, खातेदार का वर्ग चेक करिए, उसका दाखिल खारिज चेक करिए, गाटा मंजुमला नंबर है कि नहीं, सही खातेदार है कि नहीं, पार्टीशन हो चुका है कि नहीं। फिर उसके बाद सारे के सारे आदेश चेक करिए। जैसे।